और अपना एक प्रॉफिट मार्जिन ऐड करके आप इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर पेमेंट रिकवर करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी अमेजोन की होगी। तो इस केस में investment किसका लगा? उस कंपनी का जिसके आप सब कुछ जानने के बाद उस इंडस्ट्री के बारे में रिसर्च करनी है। This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom pan India. Hi friends, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO, Metas Overseas Limited. Friend, जैसे हम ये लाइन पढ़ते हैं ना, पैसा किसी और का और Income आपकी, तो मन में एक खुशी आ जाती है। और बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन बात इस बात पर भी निर्भर करती है कि क्या आप इसको अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करने के लिए तैयार हैं, क्या वो आप एफर्ट्स करने के लिए तैयार हैं जिसमें आप ऐसा काम कर सकें कि पैसा किसी और का और Income आपकी। जी हाँ, आज इसी विषय पर मैं आपसे बात करने वाला हूँ। ध्यान रखिए, इस business को तीन तरह से किया जा सकता है, एक ऑफलाइन business के रूप में, ऑनलाइन business के रूप में और इंपोर्ट एक्सपोर्ट business के रूप में। फ्रेंड ध्यान रखिएगा, इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कौन सा business करना चाहते हैं, फ़र्क इस बात से पड़ता है कि आप investment लगा के करना चाहते हैं या बिना investment के करना चाहते हैं। आपने देखा होगा बहुत सारी जगह कंस्ट्रक्शन के प्लान बन रहे होते हैं, है ना। वहाँ पर कैटलॉग और ब्रोशर्स के ज़रिए जो बिल्डर्स हैं वो पूरा का पूरा प्लान दिखाते हैं, पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर दिखाते हैं और एडवांस में ही 10वीं मंजिल, 11वीं मंजिल, 20वीं मंजिल, 25वीं मंजिल फ्लैट की बेच देते हैं, जबकि एक्चुअल साइट पर तो खाली ज़मीन होती है। इसका मतलब प्रपोज्ड प्लान के आधार पर वो पूरा का पूरा प्रोजेक्ट सेल कर देते हैं। और कुछ बिल्डर क्या करते हैं, वो पूरी की पूरी फ्लोर तैयार करते हैं, पूरा कंस्ट्रक्शन करते हैं और उसके बाद सेल करते हैं। इसका मतलब हमारे देश में दोनों तरह से ही प्रोडक्ट बेचा जा सकता है, फुल फ्लैश तैयारी करने के बाद भी और प्लानिंग पर भी। तो business करना है वो भी बिना investment के, बहुत अच्छा आइडिया है। आपको समझ में आना चाहिए कि business कौन-कौन से ऐसे हैं जो इस तरीके से हो सकते हैं। बी टू सी, वो सारे प्रोडक्ट जिनको कंज्यूमर खरीदते हैं, वो business भी आप दूसरे के पैसे पर अपने business को एस्टेब्लिश कर सकते हैं। B to B, business to business, जहां पर एक इंडस्ट्री दूसरी इंडस्ट्री के लिए सब्स्टिट्यूट प्रोडक्ट बनाती है या सपोर्टिंग प्रोडक्ट बनाती है, मतलब उसका इस्तेमाल अगले किसी प्रोडक्ट को बनाने में किया जाता है। जैसे अगर आप फैब्रिक बनाते हैं तो फैब्रिक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी का जो फैब्रिक है वो जितने भी रेडीमेड गारमेंट वाले हैं उनके लिए वो एक बी टू बी प्रोडक्ट है, है ना। ठीक उस तरह से B to E, business through e commerce, e commerce के ज़रिए भी व्यापार किया जा सकता है। ये डिपेंड करता है कि आप कौन से फॉर्मेट में काम करना चाहते हैं। और नेक्स्ट है B to G, business with government. हर वो प्रोडक्ट जो कोई ना कोई बनाता है, सरकार हर वो चीज़ खरीदती है जो हमारी इंडस्ट्री में, हमारी कंट्री में मैन्युफैक्चर किया जाता है। ये डिपेंड करता है कि आप किस तरह के प्रोडक्ट में सरकार के साथ डील करना चाहते हैं। अब ये तीनों ही अवस्था में, चाहे आप business को ऑफलाइन करें, ऑनलाइन करें या इंपोर्ट एक्सपोर्ट के रूप में करें, अगर सही तरीके को आपने समझ लिया तो आप दूसरे के पैसे पर व्यापार करके अच्छे से Income कमा सकते हैं। अब इसके लिए करना क्या है, सबसे पहले आपको उस प्रोडक्ट की, उस सर्विस की पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन ग्रैब करनी है, उसके बारे में सब कुछ जानना है। सब कुछ जानने के बाद उस इंडस्ट्री के बारे में रिसर्च करनी है कि उस इंडस्ट्री में सेल कैसे होती है, मटेरियल परचेज कैसे होता है, रेशियो ऑफ प्रॉफिट कितना होता है, मटेरियल डिस्पैच कैसे होता है, मटेरियल के क्या फीचर्स होते हैं, ये सारी जानकारी आपको इकट्ठी करनी है। और उसके बाद में आपको जो स्टेप फॉलो करने हैं वो स्टेप्स हैं ये। नंबर वन, आपने सबसे पहले सिलेक्ट कर लिया कि किस इंडस्ट्री का आप काम करना चाहते हैं, किस प्रोडक्ट में आप डील करना चाहते हैं, किस तरह की सर्विस में डील करना चाहते हैं, चाहे वो ऑनलाइन हो, चाहे ऑफलाइन हो, चाहे वो इंपोर्ट एक्सपोर्ट में हो, चाहे वो बी टू बी हो, बी टू सी हो, बी टू जी हो या बी टू ई हो। ये आपने डिसीजन ले लिया कि मुझे किस इंडस्ट्री में काम करना है। तो सबसे पहला स्टेप है बिकम एसोसिएट पार्टनर। आज बहुत सारे मैन्युफैक्चरर, बहुत सारे ट्रेडर, बहुत सारे होलसेलर, बहुत सारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स अपने एसोसिएट पार्टनर बनाते हैं। जैसे कंस्ट्रक्शन में भी आप देखेंगे जो बिल्डर पूरे के पूरे प्रोजेक्ट बना रहे हैं ना, उन्होंने sales के लिए लोगों के साथ एसोसिएट पार्टनरशिप की हुई है। एसोसिएट पार्टनरशिप के जरिए वो लोग सेल लेकर आते हैं और बिल्डर अपने फ्लोर को, अपने फ्लैट्स को सेल करते हैं। तो आप एसोसिएट पार्टनर बन सकते हैं मैन्युफैक्चरर के साथ, ब्रांड्स के साथ, कंपनीज के साथ। और जब आप एसोसिएट पार्टनर बनते हैं तो वो कंपनी आपको catalogue, brochure, product information, product training, product की handling support, dispatch support, material support सब कुछ प्रोवाइड करती है। तो इस केस में investment किसका लगा? उस कंपनी का जिसके आप एसोसिएट पार्टनर बने हैं। और Income किसकी हुई? आपकी, क्योंकि काम कर रहे हैं उसके बदले आप। दूसरा नेक्स्ट जो तरीका है वो है कमीशन एजेंट। आज बहुत सारी इंडस्ट्री कमीशन बेसिस पर चल रही है। जैसे सूरत आप जाएंगे ना तो वहाँ टेक्सटाइल की बहुत बड़ी इंडस्ट्री है। टेक्सटाइल की इंडस्ट्री इतनी बड़ी होने के बावजूद भी टेक्सटाइल की जो बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज लगी हुई हैं वो सेल करने के लिए कमीशन एजेंट्स के साथ डील करती है। कमीशन एजेंट का काम क्या होता है? अलग अलग स्टेट में जाना, वहाँ से ऑर्डर्स बुक करना और ऑर्डर बुक करने के बाद वो ऑर्डर कंपनी को प्लेस करना और कंपनी का काम है मटेरियल डिस्पैच करना। मतलब investment सारा कंपनी का लगा हुआ है, पेमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी उस ट्रेडर की है जो कमीशन एजेंट की है, और वो काम इस तरह से चलता है। आज बहुत सारी एजेंसीज, बहुत सारी कंपनीज, बहुत सारे ब्रांड्स अपने कंपनी के कमीशन एजेंट्स अपॉइंट करते हैं और आप कमीशन एजेंट के रूप में जब काम करते हैं तो आपका investment नहीं लगता, पैसा उस कंपनी का लगा होता है जिसका प्रोडक्ट है और Income आपकी होती है। ऑनलाइन में अगर आप जाते हैं तो affiliate marketing आप कर सकते हैं। affiliate marketing क्या है? आप अमेजोन, फ्लिपकार्ट जैसी कंपनी के साथ एफिलिएट पार्टनर बन सकते हैं, सहयोगी पार्टनर बन सकते हैं। जिस भी तरह के प्रोडक्ट आप सेल करना चाहते हैं उस तरह के प्रोडक्ट का एफिलिएट अकाउंट पहले आप अपना खोल लीजिए। उस प्रोडक्ट से संबंधित इन्फॉर्मेशन आप सोशल मीडिया पर शेयर कीजिए, व्हाट्सएप पे शेयर कीजिए या किसी वेबसाइट के थ्रू आप उसको प्रमोट कीजिए। और वहाँ पर अगर प्रोडक्ट सेल होता है तो प्रोडक्ट की डिलीवरी की रिस्पॉन्सिबिलिटी अमेजोन की होगी, पेमेंट रिकवर करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी अमेजोन की होगी, डिस्पैच करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी अमेजोन की होगी और उसके एवज में मिलने वाला कमीशन आपकी Income होगी। इसका मतलब पैसा किसी और का और Income आपकी। तो आप एफिलिएट पार्टनर के रूप में भी बहुत सारी कंपनीज के साथ मिलकर काम करते हैं। आज बहुत सारी ऐप्स हैं, ऐप्स के प्रमोशन के लिए भी वो एफिलिएट पार्टनर बनाती हैं। जैसे इंश्योरेंस की बहुत सारी कंपनीज एफिलिएट पार्टनर बनाती हैं। तो आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप एफिलिएट पार्टनर बन के भी बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं। online reselling, फ्रेंड्स ये बड़ा एक डिफरेंट कॉन्सेप्ट है। आज बहुत सारे प्रोडक्ट्स और सर्विसेज ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर अवेलेबल है, है ना। इसका मतलब वहाँ पर उन प्रोडक्ट्स की इमेजेस, उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन, उसके प्राइस दिए हुए हैं, और जैसे ही आप ऑनलाइन पेमेंट करते हैं तो वो प्रोडक्ट आपके यहाँ डिलीवर हो जाता है। अब रीसेलिंग कैसे कर सकते हैं? एक ही प्रोडक्ट के अलग अलग साइट पर अलग अलग प्राइस होते हैं। अब आपको करना क्या है, आपको देखना है कि कौन सा प्रोडक्ट कौन किस जगह से आपको सस्ता मिल सकता है, कौन सा ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म आपको कम रेट पर वो चीज़ उपलब्ध करा सकता है। और उसके बाद अमेज़न या फ्लिपकार्ट या और किसी साइट पर, मीशो जैसी साइट पर आपको अपना अकाउंट खोलना है और वो सारे इमेजेस वहाँ अपलोड करने हैं और उसके बाद ऑर्डर बुक करना है। और सपोर्टिंग क्या है कि ऑलरेडी जो बने बने बड़े बड़े प्लेटफॉर्म हैं वो आपको सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं कि वो आपको sales अकाउंट भी देंगे, वो आपको पेमेंट रिकवरी का सिस्टम भी देंगे, वो आपको डिस्पैच का सिस्टम भी देंगे। और ठीक यही बात आपको अपने पिछले वेंडर से करनी है। मतलब जिस ऑनलाइन कंपनी से आप उस प्रोडक्ट को खरीद रहे हैं वो सारा का सारा डिस्पैच उन्हीं की तरफ से आपके पास आने वाला है, है ना। तो online reselling का फॉर्मेट भी बहुत अच्छा है। आज एक ही प्रोडक्ट अलग अलग साइट्स पर अलग अलग रेट पर भी हैं। आप बहुत सारे वेंडर से उसकी डिटेल ले सकते हैं, फोटोग्राफी करा सकते हैं और उसके बाद वो प्रोडक्ट online reselling के माध्यम से बेच सकते हैं। इसके अलावा trading, trading भी एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है। लगभग ये सारे पार्ट भी एक trading के ही पार्ट हैं, बट ट्रेडर एक वो व्यक्ति है जिसको पता होता है कि मैं ये प्रोडक्ट इस रेट पर खरीदूंगा और इस रेट पर बेचूंगा। मोस्ट ऑफ द टाइम बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज में बड़े बड़े trade business को आगे रोटेट करते हैं। वो क्या करते हैं कि फॉर एग्जांपल स्टील प्लांट से पता किया कि स्टील क्या रेट है, वहाँ से मान लीजिए स्टील आने वाला है आपको वन फिफ्टी रुपी पर के जी और आपका जो बायर है वो वन सिक्सटी देने के लिए तैयार है, क्योंकि वहाँ पर बल्क बाइंग का गेम है। तो trading के लिए बल्क बाइंग का गेम होता है। trading के केस में भी बहुत सारी कंपनीज ऐसी हैं जो अपने वेंडर को बिना किसी एक्स्ट्रा investment के या बिना किसी एडवांस पेमेंट के मटेरियल देने के लिए तैयार हो जाती हैं। ज़रूरत है सही तरीके से trading के फॉर्मेट को समझने की और अपनी कंपनी को सिस्टमेटिक तरीके से तैयार करने की। और इससे रिलेटेड बहुत सारे Videos मैंने पहले ही दिए हुए हैं कि अगर आप एक नया business सेटअप करना चाहते हैं, कंपनी फॉर्म करना चाहते हैं, तो कौन-कौन से स्टेप्स आपको लेने होंगे ताकि आप आसानी से business को एस्टेब्लिश कर सकें। उसके बाद इंटरनेशनल trade भी आप कर सकते हैं। और इंटरनेशनल trade में क्या होता है, आज बहुत सारे वेंडर्स के पास मटेरियल है लेकिन वो डोमेस्टिक trade कर रहे हैं। उनसे उनके प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन लेना, कैटलॉग लेना, ब्रोशर लेना, प्रोडक्ट डिटेलिंग लेना, प्राइसिंग लेना और अपना एक प्रॉफिट मार्जिन ऐड करके आप इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर उनको डाल सकते हैं और वहाँ से आपको ऑर्डर्स मिलने वाले हैं। तो जैसे ही आपको ऑर्डर मिलता है, एडवांस पेमेंट मिलती है, वही एडवांस पेमेंट उठा के आप अपने वेंडर को दे सकते हैं और डायरेक्ट मटेरियल एक्सपोर्ट कर सकते हैं। ज़्यादातर अगर आप इंटरनेशनल trade में देखेंगे ना, तो मैन्युफैक्चरर्स से ज़्यादा जो ट्रेडर्स हैं वो इसमें ज़्यादा सक्सेसफुल हैं, क्योंकि उनका पूरा का पूरा फोकस सेल एंड परचेज पर होता है और वो यहीं से मैन्युफैक्चरर से मटेरियल लेते हैं और वहाँ पर डिस्पैच करते हैं। कई बार तो ये देखा है सेम कंट्री से मटेरियल प्रोक्योर करते हैं, बुक करते हैं, मतलब खरीदते हैं और सेम कंट्री में ही मटेरियल दूसरे रेट पर सेल कर देते हैं और डिस्पैच की प्रॉब्लम भी बहुत बड़ी नहीं होती है। मतलब इंटरनेशनल trade में वो एक तरह से कंट्री trade का भी काम करते हैं। तो ये डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप दूसरे के पैसे की investment पर लगे हुए business से बिना investment के business कैसे कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ज़रूरत है केवल और केवल उस इनिशिएटिव की जो आप लेने के लिए तैयार हैं, और ज़रूरत है अपने ऊपर ये विश्वास रखने की yes I can do this. और यही बात मान लीजिए आपने 50-60 लाख रुपए लगाकर किया होता या यही काम 1 करोड़ से 5 करोड़ रुपए लगाकर किया होता, तब भी आप क्या करते? तब भी आप सेल करते ना। तो आपको बैकएंड में बहुत सारे ऐसे मैन्युफैक्चरर मिल जाएंगे, ट्रेडर मिल जाएंगे जिनके पास मटेरियल है, they don't have a selling power, वो आपको जनरेट करना है और business को बहुत बढ़िया तरीके से रन करना है। बिना investment के आप आसानी से business कर सकते हैं, बशर्ते कि आपको ये विश्वास हो कि yes I can do this. स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।